हलो आप देखेंगे सेल प्यानों और आज बात करेंगे कि MS-25 के अंदर कौन-कौन से important question आते है एक नो MBA के अंदर Managing Change in Organizations में तो चलो देखते हैं यह है MS-25 की e-book है Managing Change in Organizations तो इसके अंदर कुछ long question है very important question है जो हर बार आए है यह लगबग 10 साल के questions का analysis है अगर आप यह questions कर लोगे तो आप बहुत अच्छे से अपने exam को clear कर सकते हैं इसमें मैंने last में एक case studies भी लगाया है जो 40 number का आता है और 60 number के यह questions आते हैं जो आप देख रहे हैं तो आपको जो है case studies में क्या करना है आपको इन सब जो जैसे turn around management है जितनी भी हम चीज़े इसके अंदर पढ़ेंगे जितनी हम इसके अंदर theory पढ़ेंगे उसी के बेस पर आपको अपनी case studies को solve करना है just practice के लिए मैंने नीचे case studies दी है जो exam में आई है आप उनके उपर work कर सकते हैं उसे आपको पता चलेगा कि आपके MS 25 में किस तरीकी की case studies आती है ठीक है तो आपको क्या है just जो managing change से related है जो हम चोरीज है जो हम पढ़ते हैं उन सब को इसके अंदर utilize करना है ठीक है intergroup interventions वगेरा हो गया managing transactions वगेरा हो गया तो distance to change हो गया leadership type का जो हो गया management के अंदर management किस तरीके से change करता है इन सब चीज़ को plan change किया है यह सब चीज़े आपको आने चाहिए इसके अंदर तो चलो एक एक करके हम discuss करते हैं मैं इसमें कुछ important question बताऊंगा इस बुक के अंदर जो है long questions भी है short questions है first priority वाले long questions उपर दिये सबसे पहले इन सबको कर लेना है आपको यह question turnaround management वाला लगबग हर जगरे पर मिल जाएगा और हर question paper के अंदर यह मिलता है इसलिए इसको मैंने top priority पर रखा है तो इसको आपको ढंक से करना है अच्छे से करना है आपको focus करना है इस book के जरिए इन questions के जरिए कि जो questions maximum बाहर आते हैं उन सबको करना है इसमें मेरा WhatsApp number भी जिया है आप उसके भी contact कर सकते हैं कोई issue आता है ठीक है इसके बाद हम दूसरे number questions के उपर चलेंगे जो दूसरा question आपको करना है key role managing organization change क्या-क्या key role है उनके बारे में discuss करना है international resource person consulting the bring about the change इसके बारे में आपको लिखना है ठीक है उसके बाद आपको तो तीसरा number जो questions करना है इसी तरीके से हम बात करते चलेंगे तो यह 16-17 questions है नीचे तो इन सब को हम करेंगे उसके बाद describe any four type of organization structure and their limitation उसकी advantage यह सब चीज़े आपको बतानी है उसके बाद हम नीचे चलेंगे चोथे number पर हो जाएगा explain the nature of change and briefly describe the role of change agent role of change agent वाला question भी बहुत जादे important है जो short और long दोनों में आता है तो इस question को आपको पक्का करना है यह जो सभी के top की questions है आपको पक्का करने बाकि इसमें सभी important question है 16-17 question long है और 16-17 question short है जो पिछले 10 साल में आये है जो maximum आये है वो top priority पे है जो कम बार आये है वो नीचे है तो उसी हिसाब से आपको इन सब questions को करना है और यह आपको exam में आएंगे ही आएंगे ठीक है और इसके इससे क्या है कि आपको effort कम हो जाएगा आप अपने आपको जो है अच्छे marks के साथ आगे बढ़ सकते हो what is interventions discuss the personal and interpersonal and group based intervention क्या है और explain करना है examples के साथ तो इस तरीके से पांच वा question यह हो गया आपका और जब आप छटे questions के ओपर जाओगे तो यह book काफी बड़ी है 83 phase की है आप इसको download कर सकते है लिंक description में दिया है अगर फिर भी आपको कोई issue आता है तो मुझे comment कर सकते हैं च्छटा question है define and describe organizational diagnosis briefly discuss the domain of organization diagnosis organization diagnosis वाला question बहुत important है किसी ना किसी form में आता है short oblique long में हम short questions के उपर भी नीचे बात करेंगे तो यह question भी आपको करना है इसके बाद जो next question आत्वा सात्वा वाला question जो है seven number role of HRD in managing change and describe the skill required to role change agent in organization setup ठीक है आत्वा जो questions है आपको करना है जो बहुत ज्यादा important है वो है why do individual and organization resist change organization and individual change को क्यों रोकता है change होने से किसी organization के इंतर कोई भी change होता है उसको क्यों रोकता है source of individual and organization resistance क्या क्या है explain करने है examples के साथ ठीक है इसी तरीके से आपको नीचे जो है second priority वाले questions आपको मिल जाएंगे organization culture वाला questions है होच जादा important है हर बारा लगवग ये भी आता है discuss करना उसके aspect taken into the consideration feeling of the organizational cultural gap को कैसे fill किया जासा है तक सकता है organization setup के दोरान तो ये सब चीज़े बताने है अब हम सीधा चलेंगे short questions के ओपर ठीक है ताकि आपको इसमें पता चले short questions first priority वाले most important short questions अगर आपको इसके और भी questions आपको देखने हैं 17 questions के आप पास है long वो आप उसमें वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं skip किया हूँ आप इसको नीचे से download कर सकते हैं just questions के नीचे answer है तो जो हम short questions के बारे में बात करेंगे जो 17-18 short questions है और उसके नीचे जो है cases reach है तो setup involved in turnaround ये देखो ये turnaround वाला questions फिर short में भी आ गया मैंने लिख दिया कि हमने long में discuss कर लिया functional organization structures ये भी हमने long questions के अंदर discuss कर लिया है आप उपर आएगा ये question हमने skip कर दिया organization culture and organization change ये justice के नीचे दिया हुआ है आप इसको देख सकते है इसका answer उसके बाद हम next questions के ओपर जाएंगे जब alternative to merger and acquisition very important questions इसको पक्का कर लेना है और उसके बाद हम next question के ओपर जाएंगे तो ये हो जाएगे skill to change agent change agent किशी ना किसी form में आता ही आता है long or short हुथ important questions है इसको भी आपको करना है इसमें क्या है आपको questions को आसानी से मिल जाएंगी और books के अंदर आपको ढूणने में काफी मुस्किल हो जाएगी अगर आप इस वीडियो को short time पे देख रहे हैं तो आप इन questions को book से भी कर सकते हैं अगर आपको यहां पर करना है तो book नीचे description में दिए हैं वहां से download करके साब सभी questions देख सकते हैं वीडियो काफी लंबा होड़ा इसलिए मैं यहीपे skip करता हूं इसक six box model वाला question भी बहुत important है यह भी कहीं बार आ चुका है तो इसी तरीके से और सोला सत्रा questions है और यह जो छोटे-छोटे question और बड़े question अगर आप मिला लो और case studies के ओपर जो नीचे दी हुई है वो practice कर लो आपको खुदी करना है इन सब में जो हम यह सब चीजे जिस questions को हमने में discuss किया उसी को implement करना है और लिखना है उनके answer तो आप बहुत अच्छे marks के साथ आप इसमें पास हो सकते हो अगर फिर भी आपको को issue आता है तो नीचे comment कर सकते हैं thank you